हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z fifty three Android mobile phone में आप status bar को customise कैसे कर सकते हैं और इसे रीसेट कैसे कर सकते हैं, ठीक है, status bar को। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर के स्क्रीन से इस तरीके से status bar को ओपन करना है, जिसमें आपको वाईफाई आइकन, ब्लूटूथ आइकन, ये सभी आइकन्स आपको दिखाई देते हैं। ये आपका status bar होता है, ठीक है। इसमें आपको जो है ये पेंसिल का ऑप्शन दिखाई देता है लेफ्ट साइड पे, इसे सिलेक्ट करना है। तो इस तरीके से आपका ये पूरा status bar पेज जो है ओपन हो जाता है, ठीक है। इस पेज के नीचे की साइड में आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको जो है काफ़ी सारे आइकन्स आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि आपके status bar में दिखाई नहीं देते हैं, यानी कि शो नहीं होते हैं। तो ये जैसे कि calculator, near by share, TV remote, ठीक है, फोकस मोड, स्टोरेज, ये सभी आइकन्स आपको जो है status bar में शो नहीं होते हैं। तो इसको आप जो अपने status bar में ऐड कर सकते हैं। जैसे ये आप देखिए कि ये जो नियर बाई शेयर है, मैं इसे उंगली से दबा कर रखना है, उंगली से दबा कर रखना है और इसे ऊपर ले जाना है, ऊपर में ले जाना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको पुट कर देना है, ठीक है, पुट कर देना है इस तरीके से। तो यहाँ पर आपका ये ऐड हो जाएगा status bar में। आपको ध्यान रखना है कि नीचे से जो आप आइकन ला रहे हैं, आपको होल्ड एंड ड्रैग का ये जो नेम लिखा हुआ है, होल्ड एंड ड्रैग, इसके ऊपर वाली कैटेगरी में आपको रखना है, ठीक है, तभी आपका ये शो होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए नियर बाय शेयर यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर आप जो है किसी भी आइकन को हाइड करना चाहते हैं, ठीक है, जैसे कि ये देखिए कि वाईफाई का आइकन है, मैं इसे हाइड करना चाहता हूँ, तो इसे आपको जो है उंगली से दबा कर रखना है, दबा कर रखिए और इसे जो है नीचे लाइए, नीचे लाइए और आपको यहाँ पर जो है पुट कर देना है। तो यहाँ पर आपको होल्ड एंड ड्रैग के इस नेम, ये जो होल्ड एंड ड्रैग लिखा है, इसके नीचे की साइड में आपको पुट करना है, इसके नीचे की कैटेगरी में। तो इस तरीके से आपका जो ये आइकन है ये हाइड भी हो जाएगा। आप देख सकते हैं वाईफाई का आइकन यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है। अब इसी तरीके से आप जो है status bar को रीसेट भी कर सकते हैं, ठीक है। थ्री डॉट का ये ऑप्शन दिख रहा है, इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर रीसेट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे सिलेक्ट करना है। तो इससे होता क्या है कि आपके ये जो status bar है रीसेट हो जाता है, पूरा मोबाइल फ़ोन रीसेट नहीं होता है, ध्यान रखिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए वाईफाई का आइकन अपनी जगह पर आके सेट हो गया है। तो ये सेटिंग जो है मोबाइल फ़ोन की डिफ़ॉल्ट सेटिंग के अकॉर्डिंग फिर से सेट हो जाती है और आपके आइकन्स उसी के अकॉर्डिंग जो है अपनी जगह पर आकर सेट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है और आप इसे इस तरीके से customise कर सकते हैं status bar को।